हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? हमारे चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, मनुष्य के जीवन में हर शख्स को अलग अलग वस्तुओं की जरूरत होती है। मित्रों, किसी को पैसे की जरूरत होती है तो किसी को धन संपत्ति और सफलता की जरूरत होती है। मित्रों, इसके साथ ही कई लोगों के जीवन में कई सारी परेशानियां होती है। किसी के रिलेशनशिप में कई सारी परेशानियां होती है। इन परेशानियों की वजह आपकी कुंडली में ग्रहों की स्थिति है। मित्रों, हमारे ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों की स्थिति को सुधारने के लिए या इनको कम करने के लिए, इनके द्वारा जो दोष उत्पन्न हो रहे हैं उनको कम करने के लिए कई सारे उपाय हैं। तो मित्रों, आज हम बात करेंगे कि हमारी जो परेशानियां हैं उनको दूर कैसे किया जा सकता है। मित्रों, आटे के द्वारा हम हमारी इन समस्याओं से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो मित्रों, आपको करना यह है कि अगर आपकी आर्थिक स्थिति खराब है तो आपको आटे में हल्दी डालकर आटे को गूंथ लेना है और गुरुवार के दिन इसकी लोई बनाकर गाय को खिलानी है। मित्रों, हमारे शास्त्रों में गाय में सभी देवी देवताओं के वास को माना गया है। कहा जाता है कि गाय के अंदर 33 करोड़ देवी देवताओं का निवास है। तो आपको हमेशा आटे की लोई में थोड़ा गुड़, हल्दी और चने की दाल रखकर गाय को खिलाना है। इस उपाय को कुछ दिनों तक हर गुरुवार को करना है। इससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपके जो दुख है वह दूर हो जाएंगे। मित्रों, इसके साथ ही अगर आपके नौकरी में कई सारी परेशानियां आ रही है या आप कई सारे इंटरव्यू दे रहे हैं पर आपको आपकी मनचाही नौकरी नहीं मिल रही है, तो आपको यह करना है कि आटे में गुड़, मित्रों आटे में गुड़ मिलाकर मीठी पूड़ियां बना लेनी है और उसे रविवार के दिन गाय को खिलानी है। इससे आपका सूर्य प्रबल होगा और आपकी नौकरी में या आपके धन में जो परेशानियां आ रही है वह दूर हो जाएगी। तो मित्रों, आपके अगर रिलेशनशिप में कोई परेशानी है, आपके रिलेशनशिप में परेशानी है और आप में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं तो या आपके परिवार में अक्सर विवाद की स्थिति बनी रहती है, तो आपको शनिवार के दिन 100 ग्राम, मित्रों आपको शनिवार के दिन 100 ग्राम काले चने और 11 तुलसी की पत्तियां लेनी है और 2 दाने केसर के साथ गेहूं के आटे में पिसवा लेनी है और आपको इस आटे की रोटियां बनानी है और इन रोटियों को मिलकर खाइए। इससे आपके सारी समस्याएं दूर हो जाएगी और जो आपके रिलेशन में परेशानियां हैं वह दूर हो जाएगी और आपके सेहत में भी बेहतर ही होगी। मित्रों, आपके सेहत में भी सुधार होगा। अगर आपको कोई बीमारी है तो वह भी आपकी दूर हो जाएगी। मित्रों, इसके साथ ही हम यह भी बात करेंगे कि आपके भाग्य में कोई भी प्रॉब्लम है, आपके भाग्य में कोई भी समस्या है और अगर आपके भाग्य में कई सारी दुविधाएं हैं, आपका भाग्य चमक नहीं रहा है, तो आपको आटे में चीनी मिलाकर हर दिन चींटियों को उसका दान उसको देना है। हर दिन आपको चींटियों को आटा देना है। चीनी मिला हुआ आटा देने से आपके भाग्य में चमक होगी, आपका सोया हुआ भाग्य जाग जाएगा। तो मित्रों, आपको यह करना है।
अगर आपको हमारी आटे से जुड़ी हुई जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब।